हेलो बच्चों, आप लोग कैसे हो? बढ़िया। चलिए, आप लोग को बढ़िया रहना है, मस्त रहना है, बिंदास रहना है और अपने लाइफ में खुशहाल रहना है। किसी प्रकार का कोई टेंशन आप लोग को नहीं लेना है। बस थोड़ा सा क्या करना है, आप लोग को पढ़ाई पर ध्यान देना है। आखिर क्यों ध्यान देना है? क्योंकि आप सबको मालूम है कि आप लोग का board exam जो है एक फरवरी से स्टार्ट है। तो अब नहीं पढ़ोगे तो कब पढ़ोगे? क्योंकि आप लोग के पास समय बहुत कम है, लगभग दो महीना से भी कम समय बचा हुआ है। आप लोग को 400 प्लस करना है, अच्छा नंबर लाना है, बेहतर रिजल्ट बनाना है। इसके लिए पूरी ईमानदारी से आप लोग को घर में पढ़ाई करना होगा। आज के वीडियो जो है ना, special Bihar board class twelfth के विद्यार्थियों के लिए है। और आज की वीडियो में पंद्रह ऐसे very very important objective question के साथ आंसर बतलाने वाले हैं जो board exam 2024 के लिए क्या है। ये पंद्रहवों क्वेश्चन जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आज का वीडियो जो है ट्वेल्थ inorganic chemistry के, आज की वीडियो में आप लोग को क्या करने वाले हैं, ट्वेल्थ inorganic chemistry के पंद्रह ऐसे very very important objective question जो board exam 2024 के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो ट्वेल्थ inorganic chemistry का एक यूनिट है, यूनिट छह, जिनका नाम है तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम। ठीक है, तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम यूनिट छह का नाम हुआ। इस यूनिट के पंद्रह ऐसे very very important question suggest किए हैं, सेलेक्ट किए हैं जो board exam 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है। और यह पंद्रहों क्वेश्चन जो है बोर्ड परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, बार बार ये क्वेश्चन जो है board exam में ऑब्जेक्टिव में देखने को मिल जाता है। तो हम यहाँ पे ऑप्शन आप लोग को नहीं देंगे, डायरेक्ट आप लोग को आंसर बतलाएंगे ताकि वीडियो काफी ज्यादा लॉन्ग ना हो, वीडियो छोटा बने, आप लोग को अच्छा लगे। तो ये सारे आप पंद्रह क्वेश्चन जो आप लोग को बतला रहे हैं ना ऑब्जेक्टिव, तो सबको कर लेना, नहीं तो board exam में जाकर के पछताओगे। यहां से कंफर्म है कि आपका objective question आने वाला है। चलिए पहला क्वेश्चन देख लीजिए। पहला क्वेश्चन आपका क्या है, सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण किया जाता है। चार गो वहां विधि दिया हुआ रहेगा ऑप्शन में, जिस जिस ऑप्शन में आपका होगा फैन उत्प्लावन विधि, वही आपका सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पे हम लिख दिए हैं फैन उत्प्लावन विधि। ठीक है, सल्फाइड अयस्कों का सांद्रण जो है किया जाता है फैन उत्प्लावन विधि द्वारा। ये क्वेश्चन 2022, 2021 Bihar board objective में आया हुआ है और 2024 के लिए क्या है, इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर दो आपका क्या है, क्वेश्चन नंबर दो भी जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर दो देख लीजिए। ये भी क्वेश्चन जो है कई बार Bihar board ऑब्जेक्टिव कई बार जो है Bihar board में ये क्वेश्चन आया हुआ है। क्वेश्चन आपका क्या है? पृथ्वी की परत में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु है। पृथ्वी की परत में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु है, उस धातु का नाम आप लोग को बतलाना है। आप सबको मालूम है एल्यूमिनियम हो जाएगा इनका सही जवाब। एल्यूमिनियम क्या हो जाएगा? एल्यूमिनियम हो जाएगा। एल्यूमिनियम का संकेत क्या होता है? एल होता है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एल। ये क्वेश्चन जो है Bihar board 2022 2017 ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन आया हुआ है, 2024 के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन आपका है, क्वेश्चन नंबर तीन आपका है कॉपर पाराइट का सूत्र है, आप सबको मालूम होना चाहिए। वहां पे आपका चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा, जिस ऑप्शन में आपका होगा C U F E S two, C U C U F E S two, जिस ऑप्शन में होगा वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। कॉपर पाराइट का ये राइट आंसर है C U F E S two. ये क्वेश्चन Bihar board 2021, 2017, 2010 ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है। इस प्रकार से आपको तीन क्वेश्चन बता दिए हैं, तीनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग कंप्लीट कर लेना। चलिए क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार आपका क्या है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन नंबर चार? हमेशा स्वतंत्र अवस्था में पाया जाने वाला धातु, हमेशा स्वतंत्र अवस्था में पाया जाने वाला धातु है, उसका नाम आप सबको मालूम है, वो सोना है, जिनका संकेत क्या होता है? एयू होता है। जिसका संकेत क्या होता है? सोना का संकेत क्या होता है? एयू होता है। तो जिस ऑप्शन में एयू होगा वही आपका सही जवाब हो जाएगा। ये क्वेश्चन Bihar board 2021 ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पांच, खनिज जिससे धातु का निष्कर्षण होता है, खनिज जिससे धातु का निष्कर्षण होता है वो क्या कहलाता है? आप सबको मालूम है अयस्क कहलाता है। क्या कहलाता है? अयस्क। तो जिस ऑप्शन में आपका अयस्क होगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, खनिज जिससे धातु का निष्कर्षण होता है, खनिज जिससे धातु का निष्कर्षण होता है कहा जाता है अयस्क। ये क्वेश्चन Bihar board 2020 ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर छह, वात्या भट्टी में निम्नलिखित में किस ऑक्साइड का अपचयन होता है? वहां पे चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा, जिस ऑप्शन में आपका होगा आयरन का ऑक्साइड वही राइट आंसर हो जाएगा। क्या है क्वेश्चन आपका? वात्या भट्टी में निम्नलिखित में, यानी वहां चार ऑप्शन रहेगा, किस ऑक्साइड यानी कौन सा ऑक्साइड का अपचयन होता है? आयरन का ऑक्साइड का अपचयन होता है। यह क्वेश्चन Bihar board 2020 ऑब्जेक्टिव में आया हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका सात। चलिए एल्यूमिनियम का अयस्क है, एल्यूमिनियम का अयस्क है, आप सबको मालूम है बॉक्साइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बॉक्साइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बॉक्साइट हो जाएगा। एल्यूमिनियम का अयस्क है बॉक्साइट, जिस ऑप्शन में बॉक्साइट होगा वो राइट आंसर। 2017, 2015, 2013 Bihar board objective में आया हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात, आठ, आठ सॉरी, सीनेबार कहा जाता है, सीनेबार कहा जाता है, ये 2010 Bihar board objective में आया हुआ है। सीनेबार एचजीएस को कहा जाता है, याद रखना है, एचजीएस को सीनेबार कहा जाता है। सीनेबार अयस्क जो है पारा का है। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर नौ, सॉरी, <clears throat> स्पेल्टर है, स्पेल्टर है, ये क्वेश्चन 2016 <clears throat> में आया हुआ है, अशुद्ध जिंक हो जाएगा इसका राइट आंसर। जिस ऑप्शन में आपका अशुद्ध जिंक होगा वो सही जवाब हो जाएगा। ये क्वेश्चन Bihar board objective 2016 में आया हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, समुद्री जल में पाया जाने वाला तत्व, समुद्री जल में पाया जाने वाला तत्व आप सबको मालूम है आयोडीन हो जाएगा, जिनका संकेत आई होता है, जिस ऑप्शन में आयोडीन होगा वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन Bihar board objective 2016 में आया हुआ है। चलिए क्वेश्चन नंबर 11, अयस्क में उपस्थित अशुद्धि को, अयस्क में उपस्थित अशुद्धि को कहते हैं, अयस्क में उपस्थित अशुद्धि को कहते हैं गैंग कहते हैं, याद रखना गैंग हो जाएगा इनका सही जवाब, क्या हो जाएगा गैंग। ये क्वेश्चन 2009 Bihar board objective में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 12, लोहे का मुख्य ऑक्साइड अयस्क है, लोहे का मुख्य ऑक्साइड अयस्क है, क्वेश्चन Bihar board objective 2023 में आया हुआ है, आपका हो जाएगा हेमेटाइट हो जाएगा, हेमेटाइट हो जाएगा, यहाँ पे हेमेटाइट लिख दिए हैं, हेमेटाइट इनका राइट आंसर हो जाएगा। लोहे का मुख्य ऑक्साइड अयस्क है हेमेटाइट। इस प्रकार से आप लोग को 12 objective question जो है यूनिट 6 तत्वों के निष्कर्षण के सिद्धांत एवं प्रक्रम, इस यूनिट के 15 objective question आप लोग को बतला रहे हैं, 12 बतला दिए हैं, 3 और क्वेश्चन आप लोग को बतला रहे हैं। ये 15 जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है 2024 board exam के लिए। ये सारा क्वेश्चन आप लोग को कर लेना है और आप लोग को टारगेट रखना है बाबू आपकी board exam 2024 में पूरा एकदम गजब एग्जाम देना है। 2 महीना से कम समय बचा हुआ है, 1 फरवरी से आप लोग का एग्जाम स्टार्ट है, दिसंबर महीना चल रहा है, ठीक है, समय बहुत कम है, घर में खूब पढ़िए, ठीक है, पूरा लगन से पढ़िए, मोबाइल से दूर रहिए, पूरी ईमानदारी से पढ़िए, रिजल्ट अच्छा होगा, नाम आपका होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका 12 कंप्लीट, क्वेश्चन नंबर 13 देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 13 आपका क्या है। चलिए क्वेश्चन नंबर 13 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 13 आपका क्या है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गलेना किसका अयस्क है, आप सबको मालूम होना चाहिए गलेना किसका अयस्क है। चार ऑप्शन दिया हुआ रहेगा, जिस ऑप्शन में आपका पीबी होगा लेड यानी प्लम्बम का यानी लेड का, सीसा का गलेना अयस्क है। ये क्वेश्चन 2021 Bihar board objective में आया हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14, निम्नलिखित में से कौन जिंक का अयस्क नहीं है? चार ऑप्शन दिया हुआ है, इन चारों में से जिंक का अयस्क नहीं है। ये क्वेश्चन Bihar board 2020 objective में आया हुआ है। ऑप्शन है जिंक ब्लेंड, कैलेमाइन, जिंकाइड, बॉक्साइड। आप सबको मालूम है जिंक ब्लेंड आपका जिंक का अयस्क है, कैलेमाइन भी जिंक का अयस्क है, जिंकाइड भी ये जिंक का अयस्क है, और ये बॉक्साइड ये भी आपका, ये बॉक्साइड जो है एल्यूमिनियम का अयस्क है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बॉक्साइड, यानी बॉक्साइड जो है आपका जिंक का अयस्क नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, डोलामाइट खनिज में पाया जाता है, डोलामाइट खनिज में पाया जाता है, डोलामाइट खनिज में, डोलामाइट खनिज में पाया जाता है क्या? मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, कैल्शियम, तो पोटेशियम, आप सबको मालूम होना चाहिए, मैग्नीशियम इनका राइट आंसर हो जाएगा। डोलामाइट खनिज में पाया जाता है मैग्नीशियम। ये क्वेश्चन 2016 2011 Bihar board objective में आया हुआ है। इस प्रकार से आप आज के वीडियो में आप लोग को जो है 15 very very important objective question के साथ आंसर भी आप लोग को क्या किया बतलाए हैं। इन सारे objective question का आंसर पूरी ईमानदारी से कंप्लीट करना Bihar board 2024 के लिए इंपॉर्टेंट है, नहीं तो board exam में जाकर के पक्का बोलते पछताओगे कि क्योंकि यहां से एकदम बोल रहे हैं ना क्वेश्चन आना ही आना है। अब कह गो आ जाए कहना मुश्किल है, लेकिन आएगा ही आएगा। चलिए आज का वीडियो आप लोग को शायद अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। जो हमारे चैनल पर नए हो उनसे रिक्वेस्ट है, चैनल को हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, हाथ जोड़ के विनती है उनसे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।